हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आज मेरे YouTube channel engineer wala vlogs में। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आप लोग भी स्वस्थ और मस्त होंगे। तो दोस्तों, मैं आज आपके लिए एक होंडा की सी बी आर बाइक है जो 150, तो उसका आर्मेचर ख़राब हो गया है, जिसमें कि बैटरी की डिस्चार्ज की प्रॉब्लम है और बैटरी रखे रखे डिस्चार्ज हो जाता है, दो दिन रख दो तो वो फिर स्टार्ट नहीं हो पाता है। तो उसका आर्मेचर शॉर्ट हो गया है, जो कि मैं उसके बारे में आपको आज दिखाऊंगा कि वो देखने में तो एकदम फ्री है लेकिन वो शॉर्ट कर गया है। तो उसकी मैं आज आपको वाइंडिंग करके दिखाऊंगा कि उसकी वाइंडिंग कैसे की जाती है। तो चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों।
तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये सी बी आर बाइक Honda की सी बी आर बाइक 150 का ये आर्मेचर कॉयल है जो कि शॉर्ट हो गया है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि ये कहाँ से शॉर्ट है और इसमें दिक्कत क्या हो रही थी। ये बैटरी को डिस्चार्ज कर रहा था, बैटरी चार्ज नहीं हो पा रही थी। तो इसमें कहाँ से प्रॉब्लम आ रही थी मैं आपको दिखाता हूँ। वैसे इसमें देखने में तो कहीं से प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि कस्टमर लेके आया था तो मैं खुद ही इसे कह दिया था, यार कॉयल तो एकदम फर्स्ट क्लास लग रहा है तुम्हारा, और कहीं से फॉल्ट होगा। लेकिन वो बताया नहीं, दिक्कत आ रही है। तो मैं कहा अच्छा मैं चेक करता हूँ फिर बताता हूँ। तो मैं इसे बहुत ध्यान से मैंने देखा कि आखिर इसमें कहाँ से फॉल्ट हो सकता है। तो दोस्तों, इसके जो ऊपर के जैसे कोर जो होते हैं, वो उसमें से कोर की दो तीन पत्ती रगड़ दी गई है, मतलब चलते चलते इंजन से वो रगड़ सा गया है, इस वजह से वो पत्ती शॉर्ट करके कॉयल को ख़राब कर दिए। तो ये आपको बीच में लाइनिंग टाइप की दिख रही होगी, तो यही वो पत्ती जो कि रगड़ करके शॉर्ट की है, तो इसी पत्ती की वजह से कॉयल जल गया है। तो अब इसे ओपन किया जाएगा और इसकी वाइंडिंग की जाएगी। तो इसको ओपन करने के लिए जैसा कि आपको मैंने दिखाया कि इसके पेज को खोल लेना है और इसके कनेक्शन को आपको अच्छी तरह से याद कर लेना है, देख लेना है कि कैसे इसकी वाइंडिंग और कैसे इसके कनेक्शन थे। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरह से इसके वायर और कनेक्शन जोड़े हुए हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हो, और कॉयल यहीं से ये दो तीन जगह से शॉर्ट किया है। तो अब इसे खोला जा रहा है एक एक करके। तो दोस्तों, एक तरह से ये थ्री फेज़ के मोटर की तरह इसकी वाइंडिंग होती है। तो इसको इस तरह से आपको पहले तो खोलना है एक एक कॉयल करके, और ध्यान देते हुए आपको इतना ध्यान देना है दोस्तों कि आप ही को अगर खोलना है तो इसे आपको ही बाइंड करना है, इसलिए इसको काफ़ी ध्यान दे करके आपको खोलना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं इसमें कुछ कॉयल खोल चुका हूँ और इस तरह से इसके कनेक्शन है। इसको एकदम आपको ध्यान, बहुत ध्यान देना है, क्योंकि कनेक्शन में हेर फेर होगी तो फिर वेल्डिंग में फॉल्ट आ सकती है। तो इस तरह से इसके सारे कनेक्शन को खोला जाएगा और इसके तार को निकाल लिया जाएगा और फिर इसमें नया तार भरा जाएगा। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं, इसमें पूरे तार तो मैंने निकाल लिए और ये आपको छोटा सा एक टुकड़ा दिख रहा है, तो ये कोर से टच होकर के यहीं से ये शॉर्ट कर गया था, जो कि खोलते समय वो बिल्कुल वहाँ से अलग हो गया। ये गल सा गया है, जैसे कि तार आपस में गल जाते हैं उस टाइप का ये हो गया है। और इसके एनामिल की कंडीशन आप देख सकते हैं कि इसके पूरे एनामिल एकदम छूट रहे हैं। ये कॉयल पूरी तरह से बस ऊपर से देखने में ही बहुत अच्छा लग रहा था, लेकिन अंदर से ये पूरी तरह से डैमेज हो चुका है। और इसका तार यहीं से ये ख़राब हुआ था, जो कि शॉर्ट कर गया है। तो ये यहीं से ब्रेक कर गया था, लेकिन हालांकि उसमें ब्रेक नहीं बता रहा था, लेकिन उसमें शॉर्ट कर रहा था वो। तो ये देखिए इसका ये तार निकला हुआ है, जो कि इसके एनामिल काफ़ी बुरी तरह से ख़त्म हो चुके हैं। तो अब इसके, इसे अच्छे से पहले तो धोया जाएगा कॉयल को, क्योंकि हाथ में बहुत तेल लगते हैं, तेल में डूब के ही चलता है। तो इसे आप अच्छे से धो लेंगे तो थोड़ा आपका हाथ फ्रेश रहेगा और देखने में भी अच्छा लगेगा, भरने में कम ही मन करेगा। और जैसा कि मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये देखिए कुछ कोर इसके जो कि मार दिए हैं, तो इसे पहले सीधा कर लिया जाएगा दोस्तों, नहीं तो फिर वाइंडिंग जब होगी तो फिर वो शॉर्ट करने की नौबत आएगी। तो इसलिए पहले तो इसे आपको साफ़ और सुथरा करने के पहले इसे थोड़ा सा फ्रेश कर देना है कि पत्ती एकदम सेंटर में आ जाए और जो भी फाइल वगैरह मार करके इसको कंप्लीट किया जाए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसमें स्टेटर को हल्का सा सीधा कर लिया जाएगा और जो बहुत ज़्यादा नहीं, लगभग छः सात ही स्टेटर के दाने होंगे जो कि मेल्ट किए हैं। बाकी और सब तो अपने जगह पे बस लाइनिंग सी आ गई है, लेकिन छः सात में कोर को हल्का हल्का वो सरका दिया है। तो इसे सीधा करने के बाद ये देखिए दोस्तों, यहीं से ये शॉर्ट किया था, इसलिए यहाँ पे एकदम बहुत ज़्यादा ब्लैक टाइप का हो गया है। तो इसे सीधा कर दिया गया है। अब इसे देखिए धो भी दिया गया अच्छे से, और धुलाई के बाद अब इसकी वाइंडिंग की जाएगी। तो दोस्तों वाइंडिंग करने के लिए कॉयल पूरी तरह से कंप्लीट है। अब इसकी वाइंडिंग मैं करके आपको दिखाता हूँ कि इसको कैसे स्टेप बाय स्टेप वाइंडिंग करना है। तो वाइंडिंग करने की प्रक्रिया अब चालू की जाएगी दोस्तों। तब तक मेरा तार आ जाए, तार लड़का लेने गया है, तार आता है फिर मैं इसकी वाइंडिंग करता हूँ। और आपको ये ध्यान ज़रूर रखना है दोस्तों कि कहाँ से वाइंडिंग की स्टार्टिंग करनी है, या तो आप उस पर निशान लगा दीजिए या जो भी जैसे भी आपकी पहचान हो सके।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये वाइंडिंग के लिए तार तो मेरे पास आ गया है। अब मैं इसकी वाइंडिंग स्टार्ट करूँगा। तो मैं पूरा रील ही ले आया हूँ, क्योंकि उतार के लाना फिर तार हार्डनेस हो जाती है, तो इसलिए मैं पूरा का पूरा रील ही ले आया हूँ। तो मैं कॉयल अब भरता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये मैंने पहला कॉयल को भर लिया है और इसी प्रकार से मैं इसमें सारे कॉयल भरूंगा। मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, ये देखिए, ये अब दूसरा कॉयल भरा गया और इसी तरह स्टेप बाय स्टेप इसमें सारे कॉयल भरे जाएंगे। तो इसमें आप देख सकते हैं, जैसे कि मैंने एक फेस का एक तरह से बोला जाए तो सारे कॉयल भर लिए हैं और अब इसमें आगे का कॉयल भरा जाएगा, जो कि दूसरे फेस का बोले बोला जाए तो अगर कहा जाए तो माना जाएगा। तो चलते हैं इसी तरह से आपको भी सारे तार इसमें भर लेने, जितने भी इसमें खाने बने हुए हैं सारे को भर देना। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये देखिए मैं धीरे धीरे करके सब कॉयल भर रहा हूँ अब इसमें, और सब कॉयल भरने के बाद फिर इसका कनेक्शन वगैरह किया जाएगा। ये देखिए दोस्तों, दूसरा फेस का कॉयल भी पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। अब आपको कुछ स्लॉट और दिख रहे होंगे। तो देखिए दोस्तों, इसको इस तरह से ही भरा जाता है। मैं आपको थोड़ा सा दिखाना भी चाह रहा था कि देखिए इसको वाइंडिंग किस तरह से किया जाता है। तो इसे इसी तरह से भरा जाता है हाथ से ही, और अच्छे से खींच के भरना पड़ता है क्योंकि तार थोड़ा मोटा है, जगह थोड़ा कम है। तो अगर आप थोड़ा खींच के नहीं भरेंगे तो आपको दिक्कत होगी। तो इसी तरह से आपको इसे पूरा भर देना है। तो दोस्तों, ये आपको मैं बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दे रहा हूँ कि इसे किस तरह से भरना है। तो आप इसे थोड़ा ध्यान से देख लें तो ही आप इसे अच्छे से वाइंडिंग कर पाएंगे। और इसी प्रकार से इसको भरा जाता है। वैसे तो कंपनी में मशीन से भरी जाती होगी, मुझे मालूम नहीं, जैसे सीलिंग फैन का मशीन होता है उसी तरह इसका भी मशीन होता होगा, लेकिन मशीन तो काफ़ी कॉस्टली होगा। तो इसे हाथ से ही हम तो भर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा मेहनत लगता है, थोड़ा हाथ में दिक्कत होती है, लेकिन भर लिया जाता है। तार मोटा इस वजह से थोड़ी परेशानी होती है। पतला तार रहे तो थोड़ा आराम से भर जाए, लेकिन तार मोटा है चूँकि इस पर लोड भी तो है, बैटरी चार्जिंग, सेल्फ का काम करता है, लाइट को जलाता है, तो एक तरह से देखा जाए तो पूरी जिम्मेदारी तो इसी के ऊपर है। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से ही आपको इसको धीरे धीरे करके कंप्लीट करना है। अब देखिए यहाँ पे भरा गया, अब दो स्लॉट छोड़ करके फिर से इसे यहाँ पे भरा जाएगा।
इसमें दोस्तों कुल उनतीस टन भरे जाते हैं, उनतीस तीस टन। तो इसी प्रकार से आपको भी भरना पड़ेगा अगर आप भरना चाहें तो। ये देखिए दोस्तों, मैं किस तरह से इसे भर रहा हूँ, बड़े आराम से मैं भर लेता हूँ, क्योंकि शुरू में जब मेरे पास आया था कॉयल भरने के लिए तो मैं तो पहले बहुत ही संकोच कर रहा था कि मैं इसे कर पाऊँगा कि नहीं, लेकिन मैंने इसे काफ़ी पीसेस इसके बनाए हैं, मैं काफ़ी सालों से इसको बना रहा हूँ। तो इसे इसी तरह से मैं भरता हूँ और बड़े आराम से ये भर भी जाता है मुझसे अब, और पहले से जल्दी मैं अब इसे भर लेता हूँ, पहले तो काफ़ी टाइम लगता था। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये देखिए कॉयल पूरी तरह से भर के कंप्लीट हो चुकी है और अब इसके कनेक्शन को किया जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये तीन तार इधर है और तीन तार इधर साइड में है। तो इसे पहले तो इसके एनामिल को छीला जाएगा और एनामिल को छीलने से पहले आपको इसको जहाँ पे सोल्ड करना है, जितनी ज़रूरत है बस उतना ही छीलना है, क्योंकि इसमें ज़्यादा जगह तो है नहीं कि आप इसे कहीं भी एडजस्ट कर सकते हैं, इसलिए ज़रूरत के हिसाब से इसको छीलिए और जोड़िए। तो चलता हूँ मैं इसकी अब एक तरफ की पैकिंग तो पहले कर देता हूँ और उसके बाद फिर मैं इसकी लीड वगैरह जोड़ूँगा। तो जैसा कि आपको मैं दिखाना चाहूँगा, ये देखिए मैंने एक साइड के वायर को छील लिया है और छील करके मैं इसे उधर घुमा करके ले जाऊँगा, उस साइड उस साइड इसके जोड़ है तो मैं वहाँ पे इसके सोल्ड कर दूँगा। वैसे तो आप इसे यहाँ पे भी सोल्ड करके पैक कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ पे इसका पॉइंट एक बना हुआ है तो आप यहाँ पे ला करके इसको सोल्ड कर सकते हैं। हालांकि वहाँ से कोई तार निकला हुआ नहीं है। तो उसे देखिए दोस्तों सोल्ड कर लिया गया और इसके जो तीन तार थे उसे भी जोड़ लिया गया है और इसे क्लिप में कस भी दिया गया है। अब इसे थोड़ा सा गर्म किया जाएगा दोस्तों, तो मैं इसे बल्ब पे रख करके थोड़ा गर्म करूँगा ताकि मैं इसमें अच्छे से बार्निश डाल सकूँ, बार्निश अच्छे से अंदर चला जाए। तो चलते हैं हम इसको गर्म करते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ कि इसे गर्म कैसे किया जाता है। तो ये देखिए दोस्तों, ये मैं बल्ब जलाया हूँ और बल्ब के ऊपर ही इसको मैंने रख दिया है और नीचे से एक लोहे की पाइप रख दी है कि इधर वो उधर वो सरके ना। और इसी तरह मैं इसे एक आध दो घंटे छोड़ दूंगा कि ये गर्म इतना हो जाए कि हाथ से पकड़ने पे संभाल भी आप ले ना भी संभाल पाए। तो इस हिसाब से इसे इतना गर्म किया जाएगा। और गर्म करने के बाद ये देखिए दोस्तों, मैंने इसमें वार्निश डाल दी है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा, आपको अच्छे से तो नहीं समझ में आएगा लेकिन फिर भी आपको समझ में तो आ ही जाएगा कि हाँ इसमें कोई लिक्विड की चीज़ें पड़ी हुई हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये देखिए इसमें वार्निश डाल दिया गया। और इस साइड से तो आपको क्लियर ही समझ में आएगा कि ये अच्छे से लिक्विड में डूबा हुआ है। तो इसमें देखिए दोस्तों वार्निश डाल दिया गया है। अब इसे सुखाने की प्रक्रिया होगी। तो सुखाने के लिए आप इसे बल्ब लगा करके भी सुखा सकते हैं बॉक्स में किसी, या तो धूप में रख के। तो मैंने तो इसे धूप में रख दिया सूखने के लिए।
तो दोस्तों आप सबने देखा कि कॉयल देखने में तो एकदम सही लग रहा था, लेकिन उसमें फॉल्ट थी, शॉर्ट कर गया था। मैंने आपको दिखाया भी वो कहाँ से शॉर्ट कर रहा था। तो उसकी मैंने वाइंडिंग भी कर दी और बार्निश वगैरह दे करके उसको कंप्लीट भी कर दिया है। तो दोस्तों मेरा ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा? अगर मेरा वीडियो पसंद आया दोस्तों तो मेरे वीडियो पे कमेंट करें और मुझे बताएं कि अगर कुछ कमी है तो उसके बारे में मुझे बताएं, और हो सके तो मैंने चैनल को सब्सक्राइब भी करें दोस्तों और कमेंट वगैरह भी करें। तो अपने दोस्तों के साथ भी उसे शेयर करें दोस्तों। और मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।